हाय दोस्तों, आज हम आपको सिखाने वाले हैं Excel के तीन logical functions जो है if, and और और। ये तीनों logical function आपके डेली यूज़ में बहुत इस्तेमाल है और आपके ऑफिशियल यूज़ में भी। तो आप इन तीनों फंक्शन को अगर नहीं जानते तो इस वीडियो के एंड तक आप तीनों फंक्शन का इस्तेमाल करना सीख जाएंगे। तो अगर बात करें इफ़ की, तो अगर आप कोई कंडीशन रेफर करना चाहते हैं तो आपको इफ़ का फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा। लाइक सपोज़ एक बंदे के पास चार केले हैं और देर अराउंड टेन पीपल्स जिनके पास मल्टीपल केले हैं, तो आपको कंडीशन देनी है कि पांच केले जिनके पास है उनका ट्रू आ जाए और उस पांच केले से नीचे जिनके पास है उनका फॉल्स आ जाए। तो ये कंडीशन आप फुलफिल कर सकते हैं if function से। तो ऐसी कोई भी मल्टीपल कंडीशन है आपको if function से ही इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद एंड, अगर आप कंडीशन के अंदर भी मल्टीपल कंडीशन देना चाहते हैं कि ये मल्टीपल कंडीशन फुलफिल हो तभी ये आउटपुट आए, तब आपको एंड का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और वहीं आप मल्टीपल कंडीशन तो देना चाहते हैं बट फुलफिल उनमें से एक या दो हो तो आपको और फंक्शन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो ये है हमारा रॉ डेटा, ये हमारी प्रैक्टिस शीट है जो हमने बनाई है। इस शीट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी देंगे, तो आप प्रैक्टिस के लिए इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं, ये कस्टमर्स की इंफॉर्मेशन है और ये उनका परचेजिंग अमाउंट है। ये हम एक शॉप के बिहाफ पे एक एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं। अब ये शॉपकीपर कहता है कि मुझे उन लोगों को डिस्काउंट देना है जिसने मेरी शॉप से परचेजिंग की है एक लाख दस हज़ार से ज़्यादा। तो यहाँ पर कंडीशन आ गई, सबको डिस्काउंट नहीं मिलेगा, डिस्काउंट सिर्फ उनको मिलेगा जिन्होंने शॉपिंग की है एक लाख दस हज़ार से ज़्यादा। तो ये कंडीशन है। तो इस कंडीशन के लिए हमें if function का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इज इक्वल टू लगाएंगे, कोई भी फंक्शन सेलेक्ट करने से पहले is equal to, then if, then अब हम फाइंड कहाँ से करेंगे, हम अमाउंट से यहाँ पर कंडीशन देना चाहते हैं कि अमाउंट एक लाख दस हज़ार से ऊपर होना चाहिए। तो amount is equal to F eight, तो एफ एट सेलेक्ट करा। अब ग्रेटर देन और is equal to is equal to one lakh ten thousand. तो ये कंडीशन ये है कि एक लाख से दस हज़ार से ज़्यादा हो या इक्वल हो। अब आउटपुट में हम क्या देना चाहते हैं उस पार्टिसिपेंट को, अब आउटपुट में हम क्या देना चाहते हैं, उसी अमाउंट का पाँच परसेंट डिस्काउंट। तो हमने एफ एट सेलेक्ट करा, multiply five percent. It means अगर अभिमन्यु राजपूत की परचेजिंग एक लाख दस हज़ार से ऊपर है तो उसको पाँच परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, वरना नो डिस्काउंट। तो नो डिस्काउंट के लिए हमने मैनुअल नो डिस्काउंट लिखा। आप यहाँ कुछ भी नोट रेफर कर सकते हैं, ये मैनुअल एंट्री है। यहाँ पर देखिए आप सात हज़ार पाँच सौ का डिस्काउंट मिल गया। आप देखिए इस पूरे डेटा में सिर्फ सांची एक ऐसी है जिसने एक लाख की शॉपिंग की थी और उसको कोई डिस्काउंट नहीं मिला, बाकी सब पार्टिसिपेंट को डिस्काउंट मिला है क्योंकि उन्होंने शॉपिंग की थी एक लाख दस हज़ार से ऊपर। तो ये शॉपिंग हुई एक लाख दस हज़ार से ऊपर, इसलिए उसको डिस्काउंट मिला है। अगर इसी डेटा में हम कुछ चेंजेस करते हैं तो डिस्काउंट कम भी हो जाता है। लाइक सपोज़ हम आपको दिखाते हैं, अगर आदित्य की हम शॉपिंग चेंज करके एक लाख कर दे तो यहाँ डिस नो डिस्काउंट आ जाएगा, क्योंकि हमने कंडीशन दी है एक लाख दस हज़ार की। ऐसे ही हमने मोहम्मद आज़ाद की शॉपिंग चेंज करी और उस बेसिस पे यहाँ पर आपका डिस्काउंट भी चेंज हो जाएगा। लाइक सपोज़ हमने शॉपिंग एट्टी थाउजेंड कर दी तो यहाँ आप देख रहे हैं कि नो डिस्काउंट शो कर रहा है। तो ऐसे आप if if function का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपको if function के इस्तेमाल में कोई भी कंसर्न आ रहा है आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, हम आपको बता देंगे। उसके बाद बात करते हैं AND function की। अब वही शॉपकीपर डिसाइड करता है कि जो शॉपिंग हुई है वो तीन क्राइटेरियाज में हुई है, एक ग्रॉसरी में हुई है, एक फर्नीचर में हुई है और एक इलेक्ट्रॉनिक्स में हुई है। लेकिन वो चाहता है एक कंडीशन लगाना कि इन आइटम्स में अगर वो एक मिनिमम परचेजिंग करेगा तभी हम डिस्काउंट देंगे। लेट सपोज वो कहता है कि तीनों आइटम वो मिनिमम फिफ्टी थाउजेंड की बाय करेगा तभी हम डिस्काउंट देंगे, वरना हम डिस्काउंट नहीं देंगे। तो यहाँ पर पिछले वाले में देखे थे आप कंडीशन टोटल सेल्स पे थी, वहाँ सिर्फ एक ही कंडीशन थी कि टोटल सेल्स एक लाख दस हज़ार से ज़्यादा होना चाहिए। यहाँ मल्टीपल है तो उसके लिए इफ़ लगाया हमने। उसके बाद हमने करा AND. तो यहाँ पर आपको AND function का इस्तेमाल करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर आप मल्टीपल कंडीशन देना चाहते हैं। तो पहले हमने ग्रॉसरी सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद हमने लेस देन और is equal to sorry greater than और is equal to twenty thousand. ऐसे ही हम फर्नीचर सेलेक्ट करेंगे, greater than is equal to twenty thousand. Then हम इलेक्ट्रॉनिक्स सेलेक्ट करेंगे, greater than is equal to twenty thousand. तो यहाँ हमने कंडीशन दे दी कि अगर तीनों बीस हज़ार से ज़्यादा हो तभी डिस्काउंट मिलेगा। तो AND की कंडीशन मतलब तीनों फुलफिल होनी चाहिए। तो आउटपुट में क्या चाहिए, परचेजिंग अमाउंट का फाइव परसेंट डिस्काउंट। तो परचेजिंग मल्टीप्लाई बाय फाइव परसेंट हमने यहाँ फॉर्मूला लगा दिया। तो अगर तीनों कंडीशन फुलफिल होती है तो डिस्काउंट मिलेगा, वरना नो डिस्काउंट हमने मेंशन कर दिया। हाँ, आप यहाँ पर कुछ भी आउटपुट दे सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए लास्ट के सेकंड लास्ट पुलकित और मोहम्मद आज़ाद का डिस्काउंट नहीं आ रहा। क्यों? क्योंकि उनकी पुलकित मेहरा की फर्नीचर की परचेजिंग टेन थाउजेंड है और मोहम्मद आज़ाद की ग्रॉसरी की परचेजिंग टेन थाउजेंड है। दैट मीन्स उनको डिस्काउंट नहीं मिलेगा। ये जूम करके आपको दिखाते हैं, ये देखिए नो डिस्काउंट, क्योंकि यहाँ पर टेन थाउजेंड है पुलकित मेहरा का, इसलिए नो डिस्काउंट। मोहम्मद आज़ाद का टेन थाउजेंड है, इसलिए नो डिस्काउंट। अगर यहाँ हम चेंजेस करके टेन थाउजेंड करते हैं तो यहाँ भी नो डिस्काउंट। तो अगर अमाउंट आप चेंज करते हैं फाइव थाउजेंड करते हैं तब भी नो डिस्काउंट रहेगा, फिर नाइनटीन थाउजेंड करने पे भी नो डिस्काउंट, ट्वेंटी थाउजेंड पे फाइव डिस्काउंट। तो यहाँ पर ऐसे आप AND function का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये था डिफरेंस इफ़ और AND function में। चलिए आपको लेके चलते हैं और फंक्शन में। नाउ शॉपकीपर का दिल थोड़ा और खुल रहा है, वो कह रहा है कि कोई एक कंडीशन फुलफिल हो, लाइक सपोज उसने ग्रॉसरी, फर्नीचर और इलेक्ट्रॉनिक्स में से कोई एक आइटम बीस हज़ार की खरीदी हो, कोई एक आइटम तीस हज़ार की खरीदी हो, कोई भी वो मिनिमम कंडीशन देना चाहता है कि हाँ इनमें से एक आइटम बीस हज़ार या तीस हज़ार की सेल आउट हुई होगी तभी मैं उस बंदे को डिस्काउंट दूंगा, वरना मैं डिस्काउंट नहीं दूंगा। तो अगर ऐसी वो कोई कंडीशन लेता है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, उसके लिए हम यूज़ करेंगे इफ़ और और का फंक्शन। तो चलिए आपको दिखाते हैं। Is equal to if, अब लॉजिकल वैल्यू, लेकिन यहाँ पर हमें और फंक्शन लगाना है तो हमने और सेलेक्ट करा और ग्रॉसरी सेलेक्ट करी less than, oh sorry greater than और is equal to then fifty thousand, like suppose हमने फिफ्टी थाउजेंड ले लिया। ऐसे हमने फर्नीचर सेलेक्ट करा, same formula greater than is equal to fifty thousand, फिर हमने इलेक्ट्रॉनिक्स करा, same formula greater is equal to fifty thousand. यहाँ कंडीशन है, अब इन तीनों में से कोई एक कंडीशन फुलफिल होगी तो भी आउटपुट आ जाएगा। ये है डिफरेंस एंड और ओवर फंक्शन में। अब आउटपुट में क्या चाहिए, ये चलो दो परसेंट डिस्काउंट मानते हैं, मल्टीप्लाई बाय टू परसेंट, इनमें से एक कंडीशन हो तो दो परसेंट का डिस्काउंट, वरना लिखा आ जाए नो डिस्काउंट। एंटर करते हैं। अब देखिए सबको डिस्काउंट मिल रहा है, क्योंकि हमने कंडीशन जो दी थी वो सब फुलफिल कर रहे हैं, क्योंकि सबका अमाउंट उससे ज़्यादा है। कहीं ना कहीं कोई ग्रॉसरी में वो कंडीशन फुलफिल कर रहा है, कोई फर्नीचर में कर रहा है, तो ए टू जेड सारे ही उस कंडीशन को फुलफिल कर रहे हैं, तो सबको ही डिस्काउंट मिल रहा है। अब थोड़े हम चेंजेस करके चेक करते हैं कि डिस्काउंट हटता है कि नहीं। यहाँ पर हमने फिफ्टी थाउजेंड की जगह हमने ट्वेंटी थाउजेंड करा। अब यहाँ पर भी डिस्काउंट कम नहीं होगा, मतलब सबको डिस्काउंट मिलेगा, क्योंकि ट्वेंटी थाउजेंड की भी कंडीशन सब फुलफिल कर रहे हैं। आप देखिए किसी के एक लाख साठ है, किसी के सत्तर हज़ार है, तो हर जो कस्टमर है वो कुछ ना कुछ बाय कर रहा है उससे ज़्यादा का। तो हम एक कंडीशन ऐसी लगाते हैं जहाँ वो फुलफिल ना हो। हमने एटी थाउजेंड करा, तो आप देखिए बहुत सारे कस्टमर ऐसे हैं जो एटी थाउजेंड की कंडीशन को फुलफिल नहीं करेंगे। तो यहाँ हम एटी थाउजेंड करते हैं। अब हम करते हैं इसको नो डिस्काउंट। देखो चार कस्टमर ऐसे आए जिनको डिस्काउंट नहीं मिलेगा, क्योंकि पहला कस्टमर अभिमन्यु सेवेंटी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड, कोई भी पर्टिकुलर आइटम एटी थाउजेंड की बाय नहीं करी, दैट्स वाई यहाँ नो डिस्काउंट आ रहा है। तो ऐसे ही आदित्य ने एक इलेक्ट्रॉनिक नाइन्टी थाउजेंड का बाय करा है, इसलिए डिस्काउंट चार थाउजेंड फोर थाउजेंड का दिखा रहा है। तो ऐसे आप इफ़ एंड और और फंक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी इसको हम एक लाख कर देते हैं एटी थाउजेंड। सो आप देखिए डिस्काउंट और बंदों का हट जाएगा, सिर्फ प्रीति झा और अंकुश का रह गया, क्योंकि उनमें एक ग्रॉसरी में एक लाख साठ हज़ार की परचेजिंग करी है और एक ने ग्रॉसरी में एक लाख की, तो वहाँ पर डिस्काउंट उसको मिल रहा है। तो ऐसे आप तीनों फंक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं, इफ़ एंड और और। तो ये थी हमारी डिटेल वीडियो तीनों लॉजिकल फंक्शंस पे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और आप इसको प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो ये शीट हमने डाउनलोड लिंक्स में भी दे रखी है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, इस शीट पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगर आप कहीं भी स्टक होते हैं तो आप हमें कमेंट में मेंशन करें, हम उसको रिप्लाई करके रेजोल्यूशन करना चाहेंगे और ऐसी ही वीडियो आपके साथ शेयर करते रहेंगे।